The Black String कहानी की सुरुवात में हम जॉन्थन नाम की एक आदमी को देखते हैं जो अपने दोस्तों के साथ एक वाइन इस्टोर में काम कर रहा था तभी जॉन्थन के पास एक अजीब सा आदमी आता है जो जॉन्थन को घूर रहा था ये देख जॉन्थन काफी डिश्टर्ब होता है दरसल जॉन्थन एक सरमीला आदमी होता है जो अपने पैरेंट से दूर एक अलग जगाँ पर रहता है जॉन्थन इंट्रोवर्ट होने के कारण बहुत कम लोगों से बात करता था क्यूंकि उसे अकेले रहना बहुत पसंद था अगले दिन इस टोर में एक कपाल आते हैं जो जॉन्थन के सामने किस करने लगते हैं ये देख जॉन्थन काफी अट्रेक्ट होता है क्यूंकि वो भी अपने लिए गल्फ्रेंड ढूंड रहा था फिर वे कपल जॉन्थन से कॉंडम लेते हैं और यहां से चले जाते हैं इसके बात जॉन्थन इस्टोर को क्लीन करने लगता है तभी बाहर वही अजीब सा आदमी इस्टोर का दरवाजा खटखटाने लगता है जिससे जॉन्थन को कुछ भी समझ नहीं आता और वो उसे इग्नोर कर देता है अब जॉन्थन अपने घर जाता है और एक लड़की का स्केच बनाने लगता है तभी उसे टीवी पर एक एडवर्टाइजमेंट दिखाई देती है जिसमें एक कॉल गर्ल का नंबर दिया होता है जिस पर कॉल करके वो किसी भी लड़की को हैंग आउट के लिए बुला सकता था ये सब देखकर जॉन्थन बहुत खुस होता है क्योंकि उसे लग रहा था ये एडवर्टाइजमेंट उसके जैसे इंट्रोवर्ट लोगों के लिए बनाई गई है इसलिए वो स्क्रेन पर चल रहे नंबर पर कॉल करने लगता है जहां दूसरी तरब से उसे एक लड़की की आवास सुनाई देती है जो उसे अगले दिन रात में मिलने के लिए बोलती है ये सुनकर जॉन्थन फोन कार्ट देता है और अगले दिन रात का वेट करने लगता है अगले दिन सुबा जॉन्थन इस टोर में बहुत खुस दिखाई देता है क्यूंकि आज रात वो एक लड़की से मिलने वाला था तभी उसके पास एरिक आ जाता है जो उस इस टोर का ओनर होता है जॉन्थन इरिक को इस टोर की चाभी देता है और कहता है कि आज रात मैं एक लड़की से मिलने के लिए जा रहा हूँ एरिक ये सुनकर हैरान होता है क्यूंकि जॉन्थन पहली बार किसी लड़की से मिलने के लिए जा रहा था फिर एरिक जॉन्थन से उस लड़की का नाम पूछता है जिस पर जॉन्थन उसे बताता है कि उस लड़की का नाम डीना है जिससे वो एक डेटिंग एड के जर्ये मिला है ये सुने एरिक हसने लगता है साथ ही वो जॉन्थन के लिए खुस भी होता है फिर वो जॉन्थन को कॉंडम का पैकेट देता है लेकिन जॉन्थन उसे वापस कर देता है और कहता है कि मैं सिर्फ उससे मिलने के लिए जा रहा हूं अब जॉन्थन अपनी कार लेकर डीना के पास जाने लगता है कुछ दूर आगे जाने पर जॉन्थन को डीना एक घर के बाहर मिलती है जिससे व पहर आने के बाद दीना को उसके घर छोड़ने के लिए कहता है पर दीना अपने घर नहीं जाना चाती थी क्योंकि वो जॉन्थन के साथ इंटीमेट होना चाती थी इसलिए वो जॉन्थन के साथ उसके घर जाने लगती है घर आने के बाद जॉन्थन दीना का इसकेज बनाता तभी डीना जॉन्थन को अपने साथ इंटीमेट होने के लिए बोलती है, पहले तो जॉन्थन उसे साफ मना कर देता है, लेकिन डीना की खुबसूरती देखकर जॉन्थन उसकी तरफ अट्रैक्ट होता है, जिससे दोनों इंटीमेट होने लगते हैं, अगले दिन सुबा सब बाते एरिक को बताता है, एरिक उससे कहता है, कि ये सब प्रोटेक्शन ना लेने की वज़ा से हुआ है, इसलिए तुम्हें किसी डॉक्टर से चेकप कराना होगा, फिर जॉन्थन डॉक्टर के पास जाने से मना करता है, पर एरिक उसे समझाने की कोसिस करता है, कि ये डॉक्टर उसके इंफेक्शन एरिया से सैंपल लेकर बताते हैं, कि इस सैंपल का रिजल्ट आने में दो दिन का समय लगेगा, ये सब देख जॉन्थन को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, तभी डॉक्टर उसके इंफेक्शन एरिया पर लगाने के लिए क्रीम देता है, ब पर उस घर में जॉन्थन को डीना नहीं दिखाई देती, क्योंकि वहाँ पर कोई दूसरा आदमी रहता था, जो जॉन्थन को बताता है, कि डीना नाम की लड़की यहाँ पर नहीं रहती, लेकिन जॉन्थन को उसकी बात पर यकीन नहीं हो रहा था, क्योंकि लाश्ट उसने डीना को यहीं से पिक अप किया था इसलिए वो जबरदस्ती घर के अंदर जाने की कोसिस करता है तभी उसे अंदर कुछ मिस्टीरियस लोग दिखाई देते हैं जो उसे अजीब तरह से घूर रहे थे ये देख जॉन्थन वहां से जाने लगता है घर आने के बाद जॉन्थन डीना के नंबर पर कॉल करता है लेकिन उसका फोन कोई और उठाता है जो जॉन्थन को बताता है कि ये डीना का नंबर नहीं है इसके बाद जॉन्थन डीना को ढूलने के लिए उसे रेस्टोरेंट में जाने का फैसला करता है जहां वो पिछली रात डीने के साथ गया था फिर वो रेस्टोरेंट जाता है और वहां के वेटर से डीने के बारे में पूछता है लेकिन वहां भी उसे डीने के बारे में कुछ पता नहीं चलता तभी जॉन्थन को वहां पर एक लड़की दिखाई देती है जो उससे और अंधेरा होता है जॉन्थन जोड जोड से एरिक को आवाज लगाने की कोसिस करता है तभी एरिक उसे अपने रूम में आने के लिए कहता है फिर जब जॉन्थन उसके रूम में जाने लगता है तो कोई उसके उपर अटैक करने की कोसिस करता है ये देख जॉन्थन उससे पाश डॉक्टर आते हैं जो उसे बताते हैं कि तुम्हारे टेस्ट रिजल्ट से कुछ भी पता नहीं चला है फिर डॉक्टर उसे एरिक की गायल फोटो दिखाता है और बताता है कि तुमने एरिक को जान से मारने के लिए उस पर अटैक किया था जॉन्थन को उसकी बात पर यकीन नहीं हो रहा था, तभी वहां एरिक और जॉन्थन के पैरेंट्स भी आ जाती हैं, यहां एरिक डॉक्टर को बताता है, कि जॉन्थन पहले से उसके घर पर मौजूद था, और जब वो उसके पास गया, तो उसने उसके उपर अटैक कर दिया, जबकि जॉन्थन इन सब बातों को नहीं मान रहा था, क्योंकि उसके हिसाब से यह सब गलत था, बलकि उसका कहना था, कि एरिक नहीं उसे कॉल करके अपने घर बुलाया था, इस पर एरिक डॉक्टर को बताता है, कि उसने जॉन्थन के पास कोई भी कॉल नहीं किया था, जॉन्थन के पैरेंट्स ज जॉन्थन को हॉस्पिटल ले जाती हैं, हॉस्पिटल में जॉन्थन को फिर से एक नाइट मेयर आता है, जिसमें कोई उसे छिफ कर देख रहा होता है, तभी जॉन्थन की आग खुलती हैं, और वो अपने हाथ पर जलन महसूस करता है, क्यूंकि उसके हाथ में भी हो चुका है, अगली सुबा जॉन्थन के पैरेंट्स उसे अपने घर ले जाने लगते हैं, पर जॉन्थन अपने अपार्टमेंट वापस जाना चाता था, इसलिए उसे अपने पैरेंट्स के घर अच्छा नहीं लग रहा था, अब रात में जॉन्थन को एक डराउना पैरेंट्स देने लगते हैं, जिससे जॉन्थन अपने फादर को पंच मार कर वहां से बाहर भाग जाता है, कुछ दूर आगे जाने पर जॉन्थन बेहो सोकर नीचे गर जाता है, फिर जब जॉन्थन की याँख खुलती है, तो वो अपने अपार्टमेंट जाता है, लेक जो जॉन्थन को रेश्टोरेंट में अजीब तरह से घूर रही थी, उस पोस्टर पर लिखे एड्रिस को देखकर जॉन्थन एक रेश्टोरेंट में जाता है, जहां उसे एक रिसेप्सनिस्ट मिलती है, फिर जॉन्थन के पूछने पर वो रिसेप्सनिस्ट उसे कुछ र तब ही वहाँ मेलिंडा आ जाती है, जो उसे बताती है, कि तुम्हारे उपर एक ब्लैक मैजिक किया गया है, क्योंकि डेविल को मानने वाली किसी लड़की ने उसे पजस कर लिया है, दरसल ये लोग एक ऐसे इंसान को अपना सिकार बनाते हैं, जो बिलकुल अखेले रहना प पसंद करते हैं, और जो भी इससे पजस होता है, उसके बॉड़ी में ब्लैक इस्ट्रिंग बनने लगता है, जिसे अगर वो नहीं निकाल पाता, तो वो डेविल उसे जान से मार देता है, अब जॉन्थन को मेलिंडा की बात पर यकीन हो जाता है, क्योंकि मेलिंडा जो कु जस से अपने ब्लैक इस्ट्रिंग को निकालने लगता है, पर काफी दर्द होने की वज़ा से वो वहीं पर बेहोस हो जाता है, फिर जब सुबा उसकी आग खुलती है, तो उसे वहाँ पर एक होमलेस आदमी दिखाई देता है, जो कुछ भी नहीं बोल रहा था, जॉन्थन ये सब देखकर बहुत हैरान होता है, और फिर से वो रेश्टोरेंट में जाता है, लेकिन वहाँ उसे डीना के बारे में कुछ भी पता नहीं चलता, तभी जॉन्थन को बाहर वही आदमी दिखाई देता है, जो उसे डीना के घर पर मिला था, जॉन्थन देखता है, कि वो आदमी कहीं बाहर जा रहा है, इसलिए वो विंडो से उसके घर के अंदर चला जाता है, अंदर जॉन्थन को कोई भी दिखाई नहीं देता, तभी उसे उपर फ्लोर पर किसी के होने की यहट सुनाई देती है, इसलिए जॉन्थन उपर जाता है, तो उसे डीना दिखाई द जो दर्द के कारण तड़प रही होती है। पर जॉन्थन उन्हें चाकु से डरा कर यहां से भाग जाता है। अब जॉन्थन एरिक के पास जाता है और उसे सब कुछ बता देता है। जॉन्थन की बाद सुनकर एरिक को लग रहा था कि जॉन्थन पूरी तरह से पागल हो चुगा है। इसलिए वो पुलिस के पास कॉल कर देता है। कुछ देर बाद वहाँ पुलिस आ जाती है। जिसे देख जॉन्थन उन्हें समझाने की बहुत कोशिस करता है। पर पुलिस उसे पकड़ कर यहां से ले जाती है। कुछ देर बाद जॉन्थन को एक मेंटल हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया जाता है। हॉस्पिटल में जॉन्थन सबको अपनी बात बताने लगता है। लेकिन कोई भी उसकी बात पर यकिन नहीं करता। तभी डॉक्टर जॉन्थन से अकेले में मिलते हैं और उसे बताते हैं कि उसकी ये हालत काफी ज़्यादा ड्रक्स लेने की वज़ा से हुई है जिसकी वज़ा से उसकी mentally health बिगड़ चुकी है। जॉन्थन डॉक्टर को समझाने की कोशिस कर रहा था कि उसकी ये हालत विचेस ने की है क्योंकि वो उसे devil से मरवाना चाहती है लेकिन डॉक्टर उसकी बात नहीं मानते और यहां से चले जाते हैं अब जॉन्थन की हालत और भी ज़्यादा बिगड़ चुकी थी क्योंकि उस उसे पूरे हॉस्पिटल में ब्लैक इस्ट्रिंग की एक चैन नजर आती है फिर जॉन्थन उस चैन को फॉलो करता हुआ एक दूसरे रूम में जाता है जहां उसे इसी कल्ट का एक मेंबर दिखाई देता है जो उसे धमकी देता है यह सुन जॉन्थन जोर जोर से चिला कर डॉक्टर को बुलाने लगता है फिर जब वहां डॉक्टर आता है तो उसे वहां कोई भी नहीं दिखाई देता इसलिए वो जॉन्थन को रेष्ट करने के लिए कहता है कुछ देर बाद मौका पाकर जॉन्थन हॉस्पिटल से भागने की कोसिस करता है पर तभी तभी वो डेविल जॉन्थन के बॉडी से ब्लैक इस्ट्रिंग निकालने लगता है जिससे जॉन्थन बुरी तरह तडब कर मारा जाता है अगले दिन सुबा जम नर्स उसके रूम में जाती है तो जॉन्थन को मरा हुआ देखकर वो एकदम से डर जाती है उस वक्त जॉन् मैलिंडा ने दिया था नेक्स्ट सीन में हम बस स्टैंड पर एक लड़की को देखते हैं जो रोट पर एक कार से लिफ्ट मांगती है तब ही हम कार के अंदर उन्ही कल्ट के लोगों को देखते हैं जो उस लड़की को अपनी कार में बैठा कर यहां से ले जाते हैं और इसी